और यह समूदर के इकोसिस्टम को clean और बहतर बनाने में काफी मदद करते हैं. यह समूदर की निचली सदय पर रेद के अंदर रहते हैं। और इसी लिए इसको earth bomb of the sea भी कहा जाता है। समुन्दर की इकोसिस्टम को क्लीन रखने के लिए इसका समुन्दर में होना काफी ज़्यादा जरूरी है